गुड मॉर्निंग तू अल आफ यू वेलकम डू दू दा कंप्लिट मेडिकल सॉलिशन तूडे भी डिसकेसट एवाउट बेनेडिक्ट टेस्ट आज हम जिस टॉपिक पर बार करेंगे जो क्लासेस लेंगे वो किस टॉपिक पर हैं बेनेडिक्ट टेस्ट तो बेनेडिक्ट सिंपल कैमिकल स्ट टेस्ट एवाउट एख थे प्रकार के क्या एक सिंपल कैमिकल स्टेश्ट अहे धेयर देट कैन वी वी तू चेक्ट आप प्रेजर सव डिशिंग शुगर रिडिशन सुगर और सुगर देट है फ्री एल्डोज और कीटोज ग्रूप ठीक है capable of donating electrons to other molecules by oxidizing them ठीक है यह हमारा क्या होता है benedric test ठीक है this includes all monosaccharides ठीक है क्या होता है example क्या होता है glucose है, fructose है और galactose and many disaccharides including lactose और maltose next time में आगे बात करते है preparation of benedict regent जो benedict test में जो regent करते हैं उसका preparation कैसे करेंगे तो उसके बारे में बात करते है preparation of benedict regent में हमारा क्या है first है हमारा major 17.3 grams of copper sulfate copper sulfate क्या होता है cuSO4 ठीक है यह कितना लेंगे major 17.3 grams cuSO4 ले लिया और 173 grams ठीक है यह क्या लेंगे sodium citrate Na3C6H5O7 ठीक है यह हमारा क्या हो गया sodium citrate and 100 gram of any hydrous sodium carbonate ठीक है Na2CO3 यह कितना लेंगे 100 gram ठीक है और 270 grams of sodium carbonate decay hydrate Na2CO3 0.10 H2O next cap put all the major chemical in a volumetric flask इन सबको major किस्मिकल लेंगे यह को volumetric flask और जो volumetric flask है वो कितना होना चाहिए 1000 ml का होना चाहिए क्योंकि यह जो भी हम रिजेंट लेंगे एक देखो 17.3 ग्राम समने CUSO 4 ले लिया 173 ग्राम sodium citrate वगरा और जितने भी रिजेंट लेंगे तो उन सबको major करेंगे volumetric flask में जो कितना होना चाहिए 1000 ml का होना चाहिए नेक्स्ट आगे क्या है प्योर डिश्टिल बार्टर अप्टू 1000 ml मार्किंग डिजॉल्व आल्दा कंपोनेंट प्रोपली वाइट शेकिंग जेंटली सबको कि डिजॉल्व कर लिया ठीक है प्रिप्रेशन ओफ बेनेडिक्ट रिजेंट जो अभी हमने आपको बात की थी 17.3 ग्राम सीओ एसओ फोर 0.5 एच्टू ओ ठीक है कॉफर सलफूइट प्लस हम क्या ले रहे हैं सोडियम साइटरेट ये कितना ले रहे हैं 173 ग्राम और इसमें क्या अड़ कर रहे हैं सोडियम कार्बोनेट एनेटू सीओ थी इससे हमारा क्या बन गया बेनेडिक्ट रिजेंट इससे बहुत सारी प्रक्टिकल बेसिस पर पूस लिया जाता है जो बेनेडिक्ट रिजेंट ही है हमारा कितना 1000 ml इससे प्रिप्रेशन कर लिया जो भी रिजेंट है ले लिया उसके बाद प्रिंसिपल रहता है ठीक है प्रिंसिपल क्या है दा रिदिशिंग सुगर अंडर एलकलाइन कंडिशन फॉम एनेडियल्स बेनेडिक्ट सॉलिशन कंटेंज मालईदवल कंडिशन कंटेंज प्रिंसिह थे लियुम व्ята झालिक्ट सॉल后 झालिक्ट सब्रिंस केजि़ गविंट है भीट केजि़ केजिव है लिए कर अंडिक्ट आकेजि़ केजि़ अलिगयोच Λाच connecting हुप ग इन प्रिंसिवन ओ Bjelu कारपस ओक्साइट यह नीचे हमारा रियक्शन है ठीक है यह प्रिंसिपल हो गया उसके बाद जो भी प्रिंसिपल ने जो Materials required होगा, क्या-क्या होता है, requirement हमें क्या चाहिए, benedict test के लिए, benedict regent चाहिए ठीक है, और बाटरबात हो गया हमारा, dry test tube, pipette, sample, pc और nc, positive control और negative control, क्या-क्या material है, benedict regent है, बाटरबात है, dry test tube है, pipette, sample, और positive control, 5% glucose होगा जसमें, ठीक है पी-सी में, negative control, distilled water, next आगे, हमारा आता है, procedure, प्रोसीजर में हमारा, add 5 ml of benedict qualitative regent to a test tube, 5 ml benedict regent ले लिया क्या, qualitative regent, एक test tube में, add drops, 8 drops मतलब, 8 drop या, 0.5 ml of urine, boil over high heat for 3 minutes, the content of the tube becomes cloudy due to the precipitate which can vary from green to brick red depending on the amount of sugar present in the urine, if no sugar is present, the solution will remain clear, also slightly turbidity, जो देखो result आएगा उसका वो नीचे आपको बता रहे है, result interpretation, benedict test result, जो हमारा, देखो एक blue solution है, दूसरा है green, yellow, और क्या हमारा orange red है, और black red, positive benedict test color change from blue to brick red, blue to brick red में हो रहा है, वो हमारा क्या है, positive benedict test है, positive benedict test, no changes in color, तो crouch, ठीक है, उसमें क्या हो रहा है, कोई भी color changes नहीं हो रहा है, यह result मतलब, आप इस तरीके से आप identify कर सकते हैं, color object की बात करते हैं, तो देखो अभी जो हमने color की बात किए, उसमें जैसे blue color है, तो उसमें sugar nil है, ठीक है, absent sugar, और green color आ रहा है, तो उसमें sugar कितना है, 0.5%, result interpretation plus, green आ रहा है, तो 0.5 to 1% sugar है, और yellow आता है, तो 1 to 1.5% sugar है, next है हमारा orange, orange में हमारा क्या है, 1.5 to 2%, black red में आता है, तो 2% से ज्यादा सुगर होगा, यह होगया color object के basis पर identify आप करेंगे, अब advantage की बात करते हैं, जो भी मतलब कोई भी देखो test होता, तो उसके advantage भी होते हैं और disadvantage भी होते हैं, advantage of veneric test की बात करते हैं, तो इसमें क्या है, यह simple test requiring fewer materials and less time, इसमें क्या है, मतलब बहुत ही कम instrument, बहुत ही कम उसके region की आप सकता प्रदर, यह simple test है, ठीक है, कुछ ही मतलब few materials और time की भी बचाते हैं, non-toxic region है, ठीक है, और क्या होता है, inexpensive है, बहुत qualitative and semi quantitative evaluation, यह हमारा हो गया advantage of beneric test, next हम आगे बात करते हैं, limitation of beneric test, false positive result due to reaction with drugs-like, जैसे अगर false positive result आ रहा तो वो किस वज़े से रहा है, reaction with drugs-like जैसे pencillan के साथ reaction हो गया, isonide, और क्या, streptomycin है, salicylates and P-amino salicylic acid, और क्या, chemical in urine like cretinine, ascorbic acid and ureate-retreated benedict reaction, the exact concentration of reducing sugar cannot be measured only in estimates, semi quantitative value can be indicated, यह हमारा होगा limitation of beneric test, यह हमारी theoretical class है, related to beneric test, ठीके, इसमें क्या होता, require, मतलब further test for identification of the carbohydrate, मतलब बहुत ही कम वो require further test for identification of the carbohydrate, यह हमारी theoretical classes है, beneric test से लिखे, और practical classes भी है, वो बहुत ही जल्दी आपको इसी channel पर मिलेगी, और theoretical अगर आपको कोई भी confusion है, तो आप comment section में पूछ सकते हैं, thanks for watching this video, thank you, any questions please ask on comment section, practically वीडियो बहुत ही जल्दी आपको इस channel पर मिलेगी, अगर आपने अभी तक हमारी channel को subscribe नहीं किया है, तो subscribe कर लेए, thank you,